जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है vedshira त्रिवेदी और हम लोग इस समय पढ़ रहे हैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग। इसमें एक नया चैप्टर हमने स्टार्ट किया जिसका नाम है रॉयल्टीज अकाउंट। और यह रॉयल्टी अकाउंट मतलब अधिकार शुल्क खाते bcom 1st Semester के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। यहाँ से रिलेटेड 15 नंबर का एक लॉन्ग क्वेश्चन आपको 100% मिलता ही मिलता है। किसी भी एग्जाम की बात कर लें, किसी भी एग्जाम का मतलब है किसी भी वर्ष के पेपर को आप उठा के देख लीजिए, आपको 15 नंबर का एक क्वेश्चन यहाँ से 100% मिलता ही मिलता है। मतलब अगर ये चैप्टर तैयार कर लिया तो 15 नंबर आपके पक्के हो जाएंगे। और आपकी सहायता के लिए, आपका माध्यम बनने के लिए मैं हूँ vedshira त्रिवेदी आपके साथ में, जो कोशिश करता हूँ बहुत ही सरल और बहुत ही सहज भाषा में आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएं। बहुत ही सीक्वेंस से चीज़ें मैं आपको समझाता हूँ और एकदम स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करता हूँ। इससे पहले मैंने मैक्सिमम सारे ही चैप्टर्स फाइनेंशियल अकाउंटिंग के आपको पढ़ा रखे हैं। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, अगर आपके लिए हम अनिवार्य है समझते हैं उसको, मतलब महत्वपूर्ण समझते हैं या अपने किसी दोस्त के लिए महत्वपूर्ण समझते हैं तो उसके साथ में इसको साझा कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पिछले वीडियो में मैंने बताया था रॉयल्टी क्या होता है और रॉयल्टी अकाउंट क्या होता है। आज बात करने वाले हैं important terminology use in royalty account. मतलब रॉयल्टी अकाउंट की जब हम बात करेंगे तो वो महत्वपूर्ण शब्द कौन से हैं जिनका हम बार बार प्रयोग करेंगे। बात क्लियर? हाँ जी सर, क्लियर। तो नंबर एक की बात आती है रॉयल्टी। अधिकार शुल्क ही क्या है? तो उत्पादन पर एक निश्चित प्रतिशत से ज्ञात की जाने वाली राशि जो पट्टेदार से भूस्वामी को प्राप्त होगी प्रत्येक वर्ष, उसको कहते हैं रॉयल्टी। क्या कहेंगे? रॉयल्टी। ये किससे मिलेगी? तो लेसी से प्राप्त होगी। किसको प्राप्त होगी? लैंडलॉर्ड को प्राप्त होगी और ये निश्चित परसेंटेज के रूप में होती है। जैसे अगर मैं इसको कहें, इसको कह सकते हैं at the rate two rupees per ton ऐसे दी होगी, या फिर at the rate ten percent on selling price, selling price okay, या at the rate twenty rupees per book sold, ऐसे कुछ भी, ठीक है, किसी भी तरीके से, लेकिन ये ऐसे ही होगी, यह ऐसे ही होगी। तो एक निश्चित रेट होती है। देखो एक निश्चित रेट होती है और जो किस पर डिपेंड करती है, या तो उत्पादन पर डिपेंड करती है, या तो बिक्री मूल्य पर निर्भर करती है, या तो किताबों के बिक्री की संख्या पर निर्भर करती है। तो उसको हम क्या कहेंगे? अधिकार शुल्क कहेंगे। ओके, बात क्लियर है? हाँ जी सर, क्लियर है। इसका कैलकुलेशन कैसे किया जाएगा? तो आउटपुट इनटू रेट करके इसका कैलकुलेशन कर लिया जाएगा। आउटपुट इनटू रेट करके इसका कैलकुलेशन कर लिया जाएगा। जैसे मैं बात करूं कि टन की बात कर रहा हूं, तो मान लो दस हजार टन का उत्पादन किया गया तो दस हजार गुणे दो बराबर बीस हजार रुपये ROYALTY हो गई। अगर मैं बात करूं यहाँ पर ten percent on selling price, मैं कह रहा हूं हजार किताबें बिकी और हर एक किताब का जो सेलिंग प्राइस है वो दो सौ रुपये है, तो हजार गुणे दो सौ गुणे दस बटे सौ ऐसे करके इसको कैलकुलेट कर लिया जाएगा, क्योंकि हजार गुणे दो सौ करेंगे तो सेलिंग प्राइस आएगा, उसका टेन अपॉन हंड्रेड करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी। यहाँ हम कह रहे हैं ट्वेंटी रुपीज़ पर बुक सोल्ड, तो हम देखेंगे कितनी किताबें बेची गई। मान लो पाँच सौ किताबें बेची गई तो पाँच सौ गुणे बीस बराबर हमारा जितना भी आएगा वो हो जाएगी ROYALTY। ओके, बात क्लियर है? हाँ जी सर, बात क्लियर है। ROYALTY के साथ ही साथ एक दूसरा वर्ड आ जाता है जो बहुत ही ज़्यादा ROYALTY से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसको हम लोग कहते हैं MINIMUM RENT। क्या कहेंगे? MINIMUM RENT। इसको हिंदी में कहते हैं न्यूनतम किराया। क्या कहते हैं? न्यूनतम किराया। इसको बहुत नामों से जाना जाता है। इसको डेड रेंट भी कहते हैं, इसको डेड रेंट मतलब मृत किराया के नाम से भी जाना जाता है। इसको फ्लैट रेंट, समतल किराया के नाम से भी जाना जाता है। इसको फिक्स्ड रेंट, स्थिर किराए के नाम से भी जाना जाता है। किसी भी नाम से कह सकते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा वर्ड यूज करेंगे हम लोग MINIMUM RENT, ठीक है ना। बाकी ये सारे नाम हैं। मृत किराया भी बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, कभी कभी पूछ लिया जाता है प्रिपेयर डेड रेंट अकाउंट। अब बच्चा बैठा मरा कौन? मरा थोड़े कोई है, डेड रेंट है। डेड रेंट का मतलब है जो निश्चित है, मौत निश्चित है, इसी तरीके से ये किराया निश्चित है। तो ऐसा किराया जो निश्चित रूप से देना ही देना होगा उसको कहते हैं MINIMUM RENT। है क्या ये MINIMUM RENT? तो देखो यहां पर बात क्या कही गई, दो वर्ड मिलकर के बने हैं, एक मिनिमम दूसरा रेंट। हिंदी में कहते हैं तो कहते हैं न्यूनतम और किराया। तो लैंडलॉर्ड क्या करता है, देखो लैंडलॉर्ड और लेसी दो लोग होते हैं। कौन होते हैं? एक होता है लैंडलॉर्ड और दूसरा होता है लेसी। तो लैंडलॉर्ड और लेसी को क्या बोलता है? कहता है भैया आप जितना उत्पादन करोगे उस पर दो रुपए के हिसाब से हम ले लेंगे, जितना आपका बिक्री मूल्य होगा तो उस पर दस परसेंट के हिसाब से ले लेंगे, जितनी किताबें बेचोगे उस पर हम बीस परसेंट के हिसाब से ले लेंगे। लेकिन आप एक चीज देखो, ये हर एक वैल्यू प्रोडक्शन बेस है। काहे पर बेस करती है? प्रोडक्शन पर बेस करती है। अच्छा मान लो लेसी ने लैंडलॉर्ड से ये राइट तो ले लिया, ये राइट ले लिया, लेकिन प्रोडक्शन नहीं किया, प्रोडक्शन किया ही नहीं। जब प्रोडक्शन होगा नहीं तो क्या ये ROYALTY जनरेट हो पाएगी? नहीं, क्योंकि ROYALTY बेस्ड ऑन प्रोडक्शन, और अगर प्रोडक्शन नहीं हुआ तो क्या ROYALTY बनेगी? नहीं बनेगी। अरे ROYALTY बनेगी नहीं तो इसका तो कुछ नहीं गया, लेकिन इसका तो गया ना, इसका तो कुछ नहीं गया लेकिन इसका तो गया। आप कोई मकान किराए से ले लो, उसमें ताला डाल के दो, चाबी अपने पास ले लो और अपने घर चले जाओ, एक साल बाद लौट के आओ और मकान मालिक से कहो कि भैया हम तो रुके ही नहीं, काहे का किराया? तो कहेगा महानुभाव आप नहीं रुके लेकिन ताला तो पड़ा रहा, तो मैं तो यूज नहीं कर पाया जो यूज मैं कर सकता था। तो यहां पर लैंडलॉर्ड जो अपनी प्रॉपर्टी का यूज करता वो तो नहीं कर पाया, आपने ले भी लिया और उस पर प्रोडक्शन भी नहीं किया, और अधिकार आपके पास है, प्रोडक्शन आपने किया नहीं, तो लैंडलॉर्ड का नुकसान नहीं हो गया। तो लैंडलॉर्ड लेसी के साथ में, लैंडलॉर्ड लेसी के साथ में एक एग्रीमेंट करता है, एक एग्रीमेंट करता है, एक अनुबंध करता है। क्या कहता है कि अगर ROYALTY ज्यादा होगी तो ROYALTY लेंगे। ध्यान दीजिएगा, ROYALTY अगर ज्यादा होगी तो ROYALTY लेंगे, लेकिन अगर ROYALTY हमारी ज्यादा नहीं हुई या आपने उत्पादन किया ही नहीं तो हम इससे कम का भुगतान आपसे किसी भी वर्ष नहीं लेंगे। मतलब हम एक निश्चित किराया प्रत्येक वर्ष आपसे उत्पादन लेंगे ही लेंगे, चाहे आप उत्पादन करो या फिर उत्पादन ना करो। एक न्यूनतम किराया हम आपसे ले ही लेंगे, चाहे आप उत्पादन करो या उत्पादन ना करो। फिर से सुन लो, उत्पादन करो या ना करो, एक न्यूनतम किराया, एक MINIMUM RENT आपको इस लैंडलॉर्ड को देना ही होगा, उसको कहेंगे MINIMUM RENT। अगर उत्पादन करोगे और ROYALTY ज्यादा हो गई, अगर उत्पादन करोगे और ROYALTY ज्यादा हो गई तो लैंडलॉर्ड कौन सा पेमेंट लेगा? फिर ROYALTY का पेमेंट लेगा, MINIMUM RENT नहीं लेगा। लेकिन अगर ROYALTY तुम्हारी कम रही, अगर ROYALTY कम रही या फिर ROYALTY हुई ही नहीं, तो इस कंडीशन में लैंडलॉर्ड क्या करेगा? MINIMUM RENT आपसे वसूल कर लेगा। जैसे मान लो क्वेश्चन के अंदर हम मान लेते हैं कि MINIMUM RENT है हमारा बारह हजार रुपया प्रत्येक वर्ष पर ईयर, ओके, और ये वाली दो रुपए पर टन वाली कंडीशन है। जो प्रोडक्शन हुआ है, जो प्रोडक्शन हुआ है वो हुआ है फाइव थाउजेंड टन्स का। तो फाइव थाउजेंड टन्स के अकॉर्डिंग जो ROYALTY जनरेट होगी वो ROYALTY कितनी जनरेट होगी, तो वो जनरेट होगी हमारी फाइव थाउजेंड इंटू टू, पांच सौ, पांच हजार गुणे दो बराबर कितनी जनरेट होगी, दस हजार, ओके। और इधर MINIMUM RENT कितना है, बारह हजार। तो लैंडलॉर्ड कौन सा पेमेंट लेगा इस कंडीशन में? इस कंडीशन में लैंडलॉर्ड लेगा बारह हजार रुपए। क्यों? क्योंकि ROYALTY जो है वो कम है। तो ROYALTY या MINIMUM RENT दोनों में जो ज्यादा होगा वो लेगा लैंडलॉर्ड। अच्छा, मान लो यहां पर आप प्रोडक्शन करते ही नहीं, दूसरी कंडीशन है कि आपने प्रोडक्शन किया ही नहीं, बिल्कुल प्रोडक्शन निल है, तो यहां पर निल है, यहां पर बारह हजार है, तो फिर ये कौन सा पेमेंट ले लेगा? ये बारह हजार वाला पेमेंट ले ले, फिर बारह हजार ये लेगा, बिल्कुल नहीं मानेगा। लेकिन मान लो आपका जो उत्पादन है, दूसरी कंडीशन हम उत्पादन की, ये पहली कंडीशन हो गई और दूसरी कंडीशन हम लेके चलते हैं कि यहां पर आपने सात हजार टन का उत्पादन कर दिया, तो इस कंडीशन में अब सात हजार जब टन उत्पादन कर लिया आपने तो आपका ROYALTY कितना हो जाएगा, चौदह हजार हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहां पर देखो पांच हजार गुणे दो तो दस हजार हो रहा था, यहां कुछ नहीं था, यहां सात हजार गुणे दो बराबर कितना हो रहा है, चौदह हजार, और यहां ये निश्चित होता है।
Minimum rent स्थिर होता है, ये बदलता नहीं है। हाँ, कंडीशन कभी-कभी क्वेश्चन में आएंगी, जब आगे चलेंगे तो कहेगा तो बदल देंगे, नहीं तो बदला नहीं जाता है। तो minimum rent निश्चित रहता है। अब देखो इन दोनों में कौन ज्यादा है, इन दोनों में ज्यादा है चौदह हजार। इस कंडीशन में लैंडलॉर्ड कौन सा पेमेंट लेगा, तो अब वो चौदह हजार लेगा। उम्मीद है बात आपको समझ में आ गई होगी। Minimum rent या royalty दोनों में जो ज्यादा होगा उसका भुगतान लेगा लैंडलॉर्ड। अगर आप उत्पादन करोगे ही नहीं तो फिर एक न्यूनतम किराया जो प्रत्येक कंडीशन में लैंडलॉर्ड आपसे लेगा ही लेगा, उसको कहेंगे minimum rent. लेकिन अगर आपके minimum rent से, अगर आपके minimum rent से अगर उसका royalty ज्यादा हो गया, अगर royalty ज्यादा हो गया तो फिर royalty का पेमेंट लिया जाएगा। Minimum rent को आगे से हम लोग किस नाम से जानेंगे, तो एमआर के नाम से जानेंगे। किस नाम से? एमआर जब कहें, ठीक है, तो इसको आप मान लेना कि minimum rent की बात हो रही है। Minimum rent को dead rent, flat rent, fixed rent, इन आधे इन नामों से भी जाना जाता है। बात क्लियर हो गई है? हाँ जी सर, बात क्लियर हो गई है। आगे चलते हैं, तीसरे नंबर पर बात करते हैं short Working. क्या बात करते हैं? Short working. Short working को हिंदी में क्या कहेंगे, तो इसको कहा जाता है लघु कार्य। इसको हिंदी में क्या कहा जाता है? लघु कार्य। लघु कार्य क्या होता है? देखो ये वाली जो सिचुएशन बन रही है ना, ये वाली सिचुएशन, ये वाली सिचुएशन, इसी को कहा जाता है लघु कार्य। लघु कार्य एक शब्द में आप समझ लीजिएगा, लघु कार्य का मतलब है minimum rent माइनस royalty, ठीक है। अगर minimum rent ज्यादा है और royalty कम है तो कहेंगे यहां पर short Working है। Minimum rent कितना है? बारह हजार है, royalty कितनी हुई है? दस हजार हुई है। तो हम कहेंगे कि यहां पर दो हजार रुपए का short Working है। क्या कहेंगे इसको? Short Working है, मतलब वर्किंग जो है हमारी वो क्या हुई है? शॉर्ट हुई है। जो काम हमने किया है वो कम किया है। लघु का मतलब होता है छोटा, कम, और कार्य का मतलब होता है कार्य। जब हमने कम कार्य किया है तो उसको कहेंगे short Working. किससे कम काम किया है? तो ये minimum rent जो था उससे हमने कम काम किया है। हमको कम से कम कितना भुगतान करना पड़ेगा, हमको कम से कम कितना भुगतान करना पड़ेगा, तो बारह हजार रुपए का भुगतान करे बिना हम बच नहीं पाएंगे, इतना तो मुझे देना ही पड़ेगा। तो जब इतना मुझे देना पड़ेगा और मैं कमा पाया मात्र दस हजार, मैं कमा पाया मात्र दस हजार, देना पड़ेगा मुझे बारह हजार, दो हजार हम कहां से लाएंगे? इसी दो हजार को क्या कहा जाएगा? इसी दो हजार रुपए को कहा जाएगा short Working. तो short Working का तात्पर्य होता है जब किसी वर्ष किन्हीं विशेष परिस्थितियों या सामान्य परिस्थितियों के कारण पट्टेदार उतना उत्पादन नहीं कर पाता जितना कि उसे न्यूनतम किराए के रूप में अपने भूस्वामी को, लैंडलॉर्ड को पेमेंट करना होता है, तो बीच के डिफरेंस को short Working या लघु कार्य कहा जाता है। फॉर्मूले में बहुत आसानी से समझ सकते हो, minimum rent ज्यादा हो, royalty जब कम हो तो क्या कहेंगे, ये short Working है।
टेबल इसके बाद वाले तीसरे वीडियो में मैं टेबल समझाऊंगा। टेबल समझने के बाद में आपका क्वेश्चन फटाफट लगेगा। और एक बात मेरे लाल, मेरे बच्चे समझ के रख लो, जब भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है तो उसमें आठ नंबर की, पंद्रह नंबर में से आठ नंबर की टेबल होती है, सात नंबर में बाकी सारे अकाउंट और जर्नल एंट्रीज होती हैं। तो टेबल बहुत इंपॉर्टेंट होती है। टेबल तब समझोगे जब इन चीजों को जो आज बात कर रहा हूं इनको समझ लोगे तो टेबल समझ जाओगे। तो short Working समझ में आ गया ना, जहां पर MINIMUM RENT ज्यादा होगा ROYALTY कम होगी, तो बीच के गैप को हम क्या कहेंगे, ये short Working है। जहां MINIMUM RENT ज्यादा होगा ROYALTY कम होगी, तो बीच के गैप को क्या कहेंगे, short Working कहेंगे। MINIMUM RENT माइनस ROYALTY बराबर short working, minimum rent minus royalty बराबर short Working. तो ये माइनस करेंगे कब, जब MINIMUM RENT ज्यादा होगा short Working कम होगी, तो उसको कहेंगे यहां MINIMUM RENT ज्यादा होगा ROYALTY कम होगी, ROYALTY MINIMUM RENT तक नहीं पहुंच पाएगी, तो हम कहेंगे short Working है। इसके आगे नंबर चार पर चलें तो आएगा surplus. Surplus को क्या कहते हैं, अतिरेक या फिर आधिक्य। ये short Working का जस्ट अपोजिट है, ये short Working का जस्ट अपोजिट है। यहां पर होता है ROYALTY माइनस MINIMUM RENT। जैसे ये वाली सिचुएशन, मैंने तीसरे नंबर की जो सिचुएशन आपको दी थी वो, ये पहले नंबर की सिचुएशन में ये कंडीशन थी, तीसरे नंबर वाले में देखो ROYALTY कितनी थी, चौदह हजार, MINIMUM RENT कितना था बारह हजार, तो चौदह हजार माइनस बारह हजार, तो हम कहेंगे यहां पर दो हजार रुपए का क्या है, surplus है। ये वैल्यू वो होती है जो लेसी को प्रमोट करती है, मोटिवेट करती है काम करने के लिए। हर व्यक्ति काम क्यों करता है, लाभ कमाना चाहता है, कुछ कमाना चाहता है, कुछ प्राप्त करना चाहता है। तो वो प्राप्त चाहे आर्थिक हो अनार्थिक हो, अगर आप लाभ प्राप्त नहीं करना चाहते, आर्थिक क्रिया नहीं करते, तो अनार्थिक क्रिया आप ख्याति प्राप्त करना चाहते होंगे, कुछ ना कुछ तो चाहते हैं ना। तो वो जो चाहत है आपकी, जो चाहत है आपकी, वो आपको मोटिवेट करेगी। अगर आप लाभ प्राप्त करना नहीं चाहते, ख्याति प्राप्त करना चाहते हैं, तो ख्याति जैसे जैसे मिलने लगेगी, आपकी चाहत बढ़ने लगेगी, आप और ज्यादा डेडिकेशन के साथ में कार्य करने लगेंगे। तो ये चीज तो हर जगह लागू होती है, बस यही चीज यहां पर होती है। हम ये जो लेसी यहां आया था वो क्यों आया था, लेसी जो यहां पर आया था वो लाभ कमाने के लिए आया था, ऐसे थोड़े आया था, लाभ कमाना चाहता था। तो लाभ उसको जब होगा तो उसको कहेंगे ये surplus है, ये अतिरेक है। अतिरेक कहां, surplus किस पर surplus, सर का मतलब है सर, surplus, हमारी वैल्यू जो है वो प्लस हो रही है। किसके प्लस हो रही है? जो MINIMUM RENT मुझे कम से कम देना था उसके ऊपर मैं निकल रहा हूं, जो मुझे न्यूनतम किराया मुझे देना था उसके ऊपर मैं निकल रहा हूं, तो उसको क्या कहेंगे, surplus कहेंगे। जैसे मैं कोचिंग पढ़ाता हूं तो जो मेरी कोचिंग का रेंट है उसके ऊपर जो फीस आती है वो मेरा प्रॉफिट है। अगर मुझे उतनी ही फीस मिले जितना कि मुझे रेंट के रूप में देना होता तो मेरे लिए कुछ नहीं बचेगा वहां पर। बात क्लियर हो रही है ना? तो बस ये सेम चीज होती है। ओके, तो surplus का मतलब क्या होता है?
मिनिमम surplus का मतलब क्या होता है? लेसी के द्वारा, मतलब पट्टेदार के द्वारा, लेसी के द्वारा अपने लैंडलॉर्ड को जो Minimum Rent पे करना होता है उसके ऊपर की जितनी वैल्यू होती है, Minimum Rent के ऊपर की जितनी वैल्यू होती है उसको कहा जाता है surplus. ओके, अब देखो ये जो short Working होती है, ये जो short Working होती है, लैंडलॉर्ड अत्याचार नहीं करता है, क्योंकि लैंडलॉर्ड इस पर बेस्ड करता है। अगर ये लोग नहीं होंगे तो ये क्या करेगा? किताब लिखना एक अलग बात है, इंटेलेक्चुअल नॉलेज आपका बहुत ज्यादा है, किताब आप लिख देंगे, लेकिन मार्केटिंग दूसरा फैक्टर है। आपको किताब लिखना आता है लेकिन बेचना आपको नहीं आता है। आपका दिमाग बहुत बढ़िया है तो इन्वेस्टी इन, आप कुछ उसमें आविष्कार कर देते हो, लेकिन उस आविष्कार को आप हजारों की संख्या में तादाद में बना डालोगे, ये जरूरी नहीं है। तो मार्केटिंग का काम बिल्कुल अलग है। प्रॉफिट तब आएगा जब मार्केटिंग होगी, जब वो बिकेगा देन लाभ होगा। तो ये लोग बेस करते हैं इसके ऊपर, आधारित हैं इसके ऊपर, इनके बिना काम नहीं चल सकता। तो इनको असंतुष्ट नहीं करना है, इनका नुकसान नहीं करना है। तो भैया यहां जो short Working थी ये तो नुकसान हो रहा था, तो लैंडलॉर्ड जब कभी भी surplus मिलेगा, इस surplus से इस short Working को राइट ऑफ करने का या रिक्यूपमेंट करने का अधिकार देगा अपने लेसी को। बस यही जीवात्मा होती है पूरे क्वेश्चन की। royalty के जितने भी क्वेश्चन पढ़ोगे उसमें दो बातें होती हैं, एक तो Minimum Rent को समझ जाओ, और दूसरी बात होती है कि short Working की रिक्यूपमेंट की कंडीशन को समझ जाओ। तीसरी बात एक और मान लें, स्ट्राइक और लॉकआउट होगा उसको समझ जाओ। तीन बातें जिस दिन समझ जाओगे आप royalty account की, उस दिन कोई क्वेश्चन होगा आपके लिए कठिन नहीं होगा, आप फटाफट लगाओगे। क्वेश्चन पढ़ने का तरीका मैं आपको बताऊंगा कि बहुत बड़ा क्वेश्चन देखकर मत परेशान हो जाना, क्वेश्चन के अंदर इंफॉर्मेशन बहुत शॉर्ट में होती है, चाहे जितना घुमाओ आगे पीछे कोई फर्क थोड़े पड़ने वाला है। इंफॉर्मेशन जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है वो थोड़ी सी ही होती है, क्वेश्चन बहुत बड़ा घूमता है। तो उम्मीद है आज वाला वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, जिसमें आप royalty, minimum rent, short working और surplus जो चार जीवात्मा होती है क्वेश्चन की, उनको समझ सके होंगे। और पांचवी बात होती है short Working रिक्यूपमेंट की कंडीशन, उसको समझना बहुत अनिवार्य होता है, उसको समझना बहुत अनिवार्य होता है। अगर आप उसको नहीं समझ पा रहे हैं फिर क्वेश्चन भैया मेरे नहीं लगेगा, तो समझ काहे नहीं पाओगे। अभी तो हमने स्टार्टिंग करी है ना, आगे जैसे जैसे समय बीतता जाएगा मैं आपको समझाता जाऊंगा, ए टू जेड चीजें आपको समझ में आएंगी। लिख कर रख लो, विश्वास मान लो, अगर आप मेरे साथ लगातार बने रहे दृढ़ प्रतिज्ञता और अच्छी मेहनत के साथ में, बिना मेहनत के बच्चे मेरे होता कुछ नहीं है। मेरे केवल कहने मात्र से आपका कुछ नहीं होगा, अगर आप मेरे साथ लग करके मेहनत करोगे परिणाम उसका बेहतर तभी आपको मिलेगा, अदरवाइज कुछ होने वाला नहीं है। उम्मीद करते हैं आप हमारे साथ लग करके मेहनत करेंगे और हम लोग अच्छा परिणाम लेकर के आएंगे। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में, अपने उन साथियों के साथ में जो अभी bcom 1st Semester की तैयारी कर रहे हैं। अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में और वहां पर देखेंगे कि टेबल कैसे तैयार की जाती है। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।